इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देख कर किसी दवा का उपयोग करते है और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। चेक 80 tablet का इस्तेमाल hypertension, high blood pressure के इलाज में किया जाता है। ये दो दवाओं का एक सयोजन है, जो एक दवा के प्रभावी नहीं होने पर रक्तचाप को नियंतरित करता है। ये उच्च रक्तचाप को कम करने में मदद करता है, और इस प्रकार भविश्य में दिल के दोरे और stroke की संभावना को कम करता है। आप चेक 80 टेबलेट को दिन में किसी भी समय खाली पेट ले सकते हैं, लेकिन बहतर यह होगा कि इसे रोजाना एक ही समय पर लिया जाए। जब तक आपके डॉक्टर ने सलाह दी हो तब तक इसे लेते रहें। यदि आप अच्छा महसूस करते हैं, तब भी इस दवा को अपने आप बंद न करें क्यूंकि उच्छ रक्चाप के अकसर कोई लक्षन नहीं होते हैं। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। नियमित व्यायाम के साथ सक्रिय रहना, अपना वजन कम करना और स्वस्था हार खाने से भी आपके रक्चाप को नियंतरित करने में मदद मिलेगी। इस दवा को लेते समय अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। इससे सिर्दर्ड, टकने में सूजन, धीमी गती से हिरदय गती और मतली जैसे दुश प्रभाव हो सकते हैं। इससे चक्कर भी आ सकते हैं। इसलिए जब तक आप यह नजान ले कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं। तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो। यह रक्ट में पोटेशियम के स्तर को बढ़ा सकता है। इसलिए पोटेशियम युक्त भूजन या पूरक आहार से बचें। उपचार के दोरान आपसे रक्ट चाप, गुर्दा की कारे प्रनाली और इलेक्ट्रोलाइट्स के स्तर की नियमित निग्रानी के लिए कहा जा सकता है। इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीव या किड्नी की कोई समस्या है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना होगा कि आप कौन सी अन्य दवाएं ले रहे हैं। विशेश रूप से वे जो उच्च रक्चाप या हरदय की स्थिती का इलाज करने के लिए उपयोग की जाती हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।